पनवेल में गांवों के विकास के लिए 30 करोड़ की मंजूरी, सभागृह नेता Paresh Thakur बोले, हर गांव को बनाएंगे स्मार्ट विलेज। पनवेल मनपा क्षेत्र के गांव भी अब शहरी इलाकों की तरह विकसित और नागरिक सुविधाओं से समृद्ध होंगे। पनवेल मनपा की विशेष महासभा में आज 30 करोड़ के प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। सभागृह नेता Paresh Thakur और महापौर कविता चौतमोल ने बताया कि पनवेल मनपा क्षेत्र के गांव जिला परिषद और सिडको की उपेक्षाओं के कारण लंबे समय से पिछड़े हुए हैं, जिसके लिए 29 करोड़ बासठ लाख के निधि की मंजूरी दी गई है। उन्होंने कहा कि बीजेपी विधायक प्रशांत ठाकुर का विजन पनवेल के गांवों को स्मार्ट विलेज बनाना है, जहां शहरी क्षेत्र की तरह हर नागरिक सेवा सुविधा मौजूद हो। उन्होंने कहा कि हमने इसके लिए हर गांव का दौरा कर वहां की जरूरतों के अनुसार कार्यों को प्रमुखता दी है, ताकि गांव के विकास को नई गति मिल सके। Paresh Thakur ने कहा कि स्टाफ और फंड की कमी के बावजूद हमारी कोशिश है कि पनवेल के गांव स्मार्ट और मौलिक सुविधाओं के साथ विकसित हों।
विशेष सर्वसाधारण महासभा आज यहाँ पर संपन्न हुई, जिसमें आप देख सकते हैं कि हमारे एजेंडा में प्रभाग समिति अ, प्रभाग समिति ब और प्रभाग समिति ड, इनके कुल मिलाकर 28 से 30 करोड़ के काम यहाँ पर आज मंजूर हुए हैं, जिसमें आप देखने जा रहे हैं कि प्रभाग समिति अ में कुल 18 से 20 कोटि के काम यहाँ पर मंजूर किए गए हैं, जिसमें रोड के कंक्रीटीकरण के काम है, स्मशान भूमि के काम है, या फिर व्यायामशाला जिसे हम जिम कहते हैं उसके काम है। छोटे-छोटे यहाँ पर हम देखेंगे कि जो ड्रेनेज लाइन है, गटर है, उनके काम यहाँ पर मंजूर किए गए हैं, जिससे छोटे-छोटे काम होते हैं लेकिन गांव में बहुत सारी सुविधा हम लोगों को दे सकते हैं। कुल मिलाकर तीस कोटि के आसपास का एस्टिमेट जा रहा है। इतने बड़ी मात्रा में आज यहाँ पर गांव में काम के विकास काम यहाँ पर मंजूर किए गए।
पनवेल महानगर पालिका में आज जो गांव सभी आए हुए हैं, पहले जब झेडपी थी तो झेडपी के पास जो फंड्स थे, फंड्स की बहुत कमी थी और उसके साथ में जो कुछ था वो हमेशा रायगढ़ जिला झेडपी का काम ये इस फंड को अलीबाग और मानगांव ये एरिया के लिए ख़त्म करना, यही उनका मेन रहता था।
मकसद था।
और कभी भी वो पनवेल में वो निधि यहाँ पे ख़त्म नहीं करते, तो उसकी वजह से यहाँ पे गांव के प्रॉब्लम से काफ़ी बड़े हो रहे थे। माननीय आमदार प्रशांत दादा ठाकुर, इन्होंने ये गांव का विकास हो इसके लिए उन्होंने कोशिश किया और निधि ज़्यादा से ज़्यादा लाने का कोशिश किया। उन्होंने ये समझा कि ये गांव का विकास ये अगर महानगर पालिका हो तभी हो सकता है। महानगर पालिका होने के बाद में यहाँ पे स्टाफ पैटर्न अभी तक मंजूर नहीं है, उसकी वजह से यहाँ पे जो काम है, काम का मेजरमेंट लेना या फिर एस्टिमेट बनाना और यहाँ पे जो प्रॉब्लम्स है वो आइडेंटिफाई करना, ये काम अभी तक बहुत बहुत स्लो हो रहे थे। जब से सुधाकर देशमुख साहब आए हुए हैं तो उन्होंने ये इस का, इन कामों को उन्होंने काफ़ी प्राथमिकता दी और इसकी वजह से ये काम है, ये जो एस्टिमेट, मेजरमेंट, ये सब जो काम है ये काम जल्दी पूरे हो सके और यहाँ पे हम उसकी वजह से ही हम यहाँ पे टेंडर निकाल सके हैं। आज भारतीय जनता पार्टी और हमारे माननीय विधायक प्रशांत ठाकुर, इन्होंने जो जिम्मेदारी मुझ पे सौंपी हुई है उसकी वजह से यहाँ पे मैं इस तरीके काम कर सका हूँ। और ये मेरा नाम यहाँ पे लिया हुआ है, एक मैं सभागृह नेता हूँ इसके लिए मेरा नाम लिया हुआ है, पर इसका क्रेडिट ये सभी सहकारियों को जाता है जिन्होंने काफ़ी यहाँ पे मेहनत की हुई है और उसकी वजह से ये काम है, ये काम जल्दी पूरा होना कितना ज़रूरी है, ये चीज़ हम प्रशासन के सामने हम मान हम रख सके हैं और उसकी वजह से यहाँ पे प्रशासन के पास से काम मंजूर करवा के यहाँ पे जल्दी से जल्दी काम चालू हो, इसके लिए भी हम आगे कोशिश करने वाले
खऱ्या अर्थाने आम्हाला आनंद वाटतो की ही महानगरपालिका झाल्यामुळे आज आमच्या खेडेगावांमध्ये करोडो रुपयाची कामं, विकासाची कामं आज या ठिकाणी मार्गी लागत आहेत. मी यासाठी विशेष धन्यवाद लोकनेते रामशेठ ठाकूर साहेबांना देईन, आमदार प्रशांतदादा ठाकूर साहेबांना देईन, ज्या महापौरांनी या खुर्चीमध्ये बसून या पनवेलचा व्हिजन ठेवलेला आहे त्यांना देईन. आमचे सन्मान्य सभागृह नेते, मी मगाशी सांगितल्याप्रमाणे की स्वतः गावात जाऊन याची इस्टिमेट बनवण्यापर्यंतचा स्वतः काम ऑफिसला जाऊन बसून त्यांनी करून घेतलेलं आहे, त्यांना याचा यांचा सिंहाचा वाटा आहे. आमचे स्टँडिंग चेअरमन संतोष शेट्टी यांनी देखील या परेशदादांच्या सोबतच जाऊन सबंध गावामध्ये ज्या पाहणी केलेल्या आहेत, म्हणून आता पनवेलकरांना वाटू लागलेलं आहे की नक्कीच नव्या मुंबईला ज्याप्रमाणे आम्ही पाहतो, आम्हाला शेजारी लागून नवी मुंबई आहे, अशाच धर्तीवर पनवेल महानगरपालिकेची कामं होतील.
महासभा में चर्चा के दौरान सभागृह नेता Paresh Thakur ने मनपा के आठ प्रोजेक्ट सलाहकारों के घटिया कामकाज पर भी सवाल उठाया और कहा कि ये कंसल्टेंट ऐसे प्रोजेक्ट डिजाइन करते हैं जिनमें तमाम खामियां होती हैं। उन्होंने कहा कि हम विकास कार्यों में कोई लापरवाही या कमी बर्दाश्त नहीं कर सकते। उन्होंने शिकायत करते हुए विश्वास जताया कि आयुक्त सुधाकर देशमुख इन सलाहकारों के कामकाज की जांच कराएंगे ताकि जनता का पैसा बर्बाद न होने पाए।
हैं। यहाँ पे PanvelMunicipal कॉरपोरेशन ने एक कंसल्टेंट का पैनल यहाँ पे अपॉइंट किया हुआ है, जिसमें छः से आठ ऐसे कंसल्टेंट हैं और इनमें से काफ़ी सारे कंसल्टेंट ऐसे हैं जो ऑन पेपर अच्छे हैं, पर जब फील्ड पे काम करना होता है तो वो वहाँ पे वो कम उनकी उनका काम है, उनका प्रोग्रेस है, वो अच्छा दिखता नहीं है और उसकी वजह से ऐसे प्रोजेक्ट है ये इसमें काफ़ी ढिलाई बरती जाती है। इसके साथ में ही इसका इसकी जो क्वालिटी है, क्वालिटी के बारे में भी काफ़ी कॉम्प्रोमाइज़ हो सके, ये ऐसी एक यहाँ पे स्थिति यहाँ पे निर्माण हुई है। उसके साथ में ही बताऊँ कि एक इसकी यही चीज़ की वजह से एक जो गलतफहमी पैदा हुई है। तो आपको मैं बता सकता हूँ कि कोयनावेल जैसा गांव जहाँ पे स्मार्ट विलेज के लिए उसका चुनाव किया गया और वहाँ पे काम करते वक्त वहाँ क्वालिटी के बारे में काफ़ी वहाँ पे आ, क, आ, कमी वहाँ पे दिखी गई। जब हमने खुद विज़िट की, विज़िट में हमें पता चला कि जो आरसीसी गटर है, गटर में नीचे जो सोलिंग होना चाहिए था, सोलिंग ही वहाँ पे नहीं है, ये हमें दिखा। तो इसीलिए अगर वहाँ पे सोलिंग नहीं है तो कंसल्टेंट वहाँ पे क्या कर रहा था, हमारा आने का इंतज़ार कर रहा था? बिल्कुल नहीं। तो आ, ये चीज़ के लिए वही जिम्मेदार है। उसके साथ में ही उसी वक्त हमने बताया था कि ये काम बंद किया जाए और जब तक मुझे बाकी जगह पे भी आ, जो उनका गटर है वहाँ ये सभी आरसीसी नालों पे वहाँ पे जब तक वो पीट मार के दिखाते नहीं है और मैं जब तक चेक नहीं करता हूँ तब तक आगे का काम नहीं किया जाए। फिर भी वो कॉन्ट्रैक्टर ने काम आगे ले जाने का कोशिश किया और उसके लिए वहाँ पे उसने वहाँ पे जो कंसल्टेंट है, कंसल्टेंट के साथ उसने झगड़ा भी किया। मतलब जो कंसल्टेंट अच्छी तरह से काम कर रहे हैं उनके साथ कॉन्ट्रैक्टर झगड़ा कर रहे हैं, वहाँ पे मारपीट कर रहे हैं और जहाँ पे कंसल्टेंट स्लो है वहाँ पे वो कंसल्टेंट पे कुछ वहाँ पे एक्शन लिया नहीं जा रहा है। ये एकदम सरासर गलत है। इसकी वजह से क्या होगा कि जो अच्छे कंसल्टेंट है, जिनको काम अच्छी क्वालिटी से हो, अच्छी स्पीड से हो, इसके लिए आ, वो आ, यहाँ पे सभी चीज़ों का वो ख्याल रख रहे हैं। तो ऐसे कंसल्टेंट है वो डिमोरलाइज हो रहे हैं और जो कंसल्टेंट है ये काम पे ध्यान नहीं दे रहे, उनको उनको उन पे कुछ एक्शन लिया नहीं जा रहा है। ऐसा चीज़ नहीं हो, इसके लिए मुझे यहाँ पे ये पॉइंट मुझे यहाँ पे उठाना पड़ा। मैं अपेक्षा करता हूँ कि हमारे कमिश्नर साहब हैं, कमिश्नर साहब इस पे एक्शन लेंगे और उसके साथ में ही हम सारे सहकारी यहाँ साइट पे ऑन फील्ड जाके कंसल्टेंट का किस तरीके से काम चल रहा है और कॉन्ट्रैक्टर का किस तरीके से काम चल रहा है, इसके बारे में भी हमें अभी हम देखने के लिए शुरुआत करने वाले हैं।
तो ये बताना चाहता हूँ कि PanvelMunicipal कॉरपोरेशन का जन्म 1 अक्टूबर 2016 में हुआ था। जब भी इनका सब पूरा श्रेय इधर के एमएलए Paresh Thakur साहब को जाता है। उनको उनका एक विजन है कि PanvelMunicipal कॉरपोरेशन बनने के बाद यहाँ के जो गांव है वो शहर में जुड़ जाएंगे और उसका विकास करने के लिए हमारे पास पर्याप्त जो है वो रहेगा। इसलिए उन्होंने जब भी ये PanvelMunicipal कॉरपोरेशन बनी तभी 23 ग्राम पंचायत के 29 गांव इसमें PanvelMunicipal कॉरपोरेशन में इन्वॉल्व हो गए। अभी इससे पहले बार-बार मांग हो रही थी कि जो ग्राम पंचायत के जो गाँव हैं वहाँ में जो सुविधा है वो पहुंच नहीं पा रहे। हमने जब भी सबसे पहले जो डॉक्टर सुधाकर शिंदे थे उनसे भी अपील की थी, उनके मांग की थी, उन बार-बार बोल रहे थे कि 29 ग्राम पंचायत के गांव जो है उनको कुछ ना कुछ सुविधा मिलनी चाहिए, लेकिन उन्होंने ध्यान दिया नहीं। उसके बाद जो कमिश्नर गणेश जी देशमुख साहब आए, उन्होंने अपने सामने ये विजन रखा और अभी के जो कमिश्नर देशमुख साहब हैं उन्होंने उनके पास में जब भी हम गए हमारे नेता परेश जी ठाकुर साहब के साथ में, तभी उन्होंने ये एक्सेप्ट किया कि ठीक है, आपकी बात बराबर है, जो भी अपने 29 गांव है उनके लिए कुछ ना कुछ विजन रख करके उनके जो भी काम है वो करने के लिए हम तैयार है। और साथ में आज हमको बहुत खुशी हो रही है कि 29 गांव के लिए जो 23 ग्राम पंचायत है उनमें लगभग 30 करोड़ का काम, 29 करोड़ बासठ लाख रुपए का निधि वहाँ पर मंजूर हो गया है और काम को मंजूरी दे दी गई।
Bureau report, TV1 India.
Latest update और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।